हाय गाइस, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2Day Tech। गाइस, अगर आप excel पर वर्क करते हैं लगातार, आप डेली या फिर वीकली या फिर मंथली या फिर ईयरली आप डेटा मेंटेन करते हैं और at the end of the day या फिर at the end of the month या फिर at the end of the week आप कुछ कैलकुलेशन करते हैं और ये आपका रिपीटेटिव टास्क होता है, तो आप इसको ऑटोमेट कर सकते हैं। लाइक आप जस्ट डेटा एंट्री तो आप करते ही हैं, लेकिन जब आप कोई कैलकुलेशन करते हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा दिमाग बार बार लगाना पड़ रहा है तो आप उसको ऑटोमेट कर सकते हैं excel में ही। और उसकी मदद से होगा क्या, आप एक क्लिक में सभी कैलकुलेशन जो रेगुलर कैलकुलेशन कर पा करते हैं आप, वो एक क्लिक में हो जाएगी। कैसे, चलिए बताता हूं मैं आपको। तो यहाँ पे सबसे पहले हम excel ओपन कर लेते हैं। excel में हम एक डेमो डेटा यहाँ पे क्रिएट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे excel हमारे सामने ओपन हो गया है। ओके, तो सपोज जैसे आ, मैं यहाँ पे एक डेमो टेबल क्रिएट कर रहा हूँ। यहाँ पे कैसा भी डेटा यहाँ पे उस हो जो आप रेगुलर एंटर करते हो, चाहे वो आपका डेली प्रॉफिट लॉस हो या फिर डेली इन्वेंट्री हो, जो लगभग सेम रहती हो, सेम साइज में वर्क करती हो और एंड में आप कैलकुलेशन करते हो लाइक this. सपोज मैं यहाँ पे डेट एंटर कर देता हूँ, ठीक है। हम एक टेबल क्रिएट कर लेते हैं और ये एक इस तरीके का ऑटोमेशन होगा। अगर सपोज आप एंड में कुछ फॉर्मेटिंग भी करते हैं तो आपको बार बार फॉर्मेटिंग की भी जरूरत नहीं होगी, वो भी आप एक बार करके जो भी ऑटोमेट है वो क्रिएट करके आप उसके बाद जस्ट एक क्लिक में ये टास्क कंप्लीट कर पाएंगे। तो यहाँ पे जैसे मैंने डेट डाल दिया और सपोज यहाँ पे मैंने डाल दिया पर्टिकुलर डेट का क्या प्रॉफिट है और उसके बाद पर्टिकुलर डेट का क्या लॉस है, ठीक है। सपोज आप कोई ट्रेडिंग करते हैं आ, या फिर कुछ भी आप टास्क करते हैं या फिर आपका डेली आपकी इन्वेंट्री मैने, मैनेज होती है, इस तरीके से आप टेबल आप क्रिएट करते ही होंगे, ठीक है। इसके बाद सपोज मैंने डेट डाली वन ट्वेल्व टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, ठीक है, एक दिसंबर 2022। आप मंथली डेटा अगर क्रिएट करते हैं, मंथली डेटा मेंटेन करते हैं, तो आप मंथ के हिसाब से सभी जो भी चीज़ आप करते होंगे वो करेंगे। जैसे सपोज मैं इसको ले लेता हूँ सात दिन के लिए या फिर दस दिन के लिए ले लेता हूँ, ठीक है। दस दिन के लिए हम ले लेते हैं, यहाँ पे एक से लेके दस तारीख तक का डेटा हम मेंटेन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमें एक तारीख को जो प्रॉफिट हुआ, सपोज दो हज़ार का प्रॉफिट, दो तारीख को पंद्रह सौ का प्रॉफिट, तीन तारीख का कोई प्रॉफिट नहीं, चार तारीख को पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट, ठीक है। इस तरीके से हम यहाँ पे एक टेबल मेंटेन कर लेते हैं, ठीक है। इसी तरीके से हम लॉस को भी यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे प्रॉफिट भी लिख लिया, लॉस भी लिख लिया। इसके बाद जस्ट अगर सपोज ये आपकी रॉ एक टेबल क्रिएट हो गई है, चाहे कैसा भी डेटा हो, ठीक है। यहाँ पे आपको नंबर्स से कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे आपकी जो हेडिंग्स है उनसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जो भी आपका डेटा हो जस्ट आपको उसके बाद जो भी आप नेट कैलकुलेशन करने वाले हैं, हम उस टास्क को रिकॉर्ड कर लेंगे। रिकॉर्ड करने से क्या होगा, जो भी हम रेगुलर टास्क करते हैं, लाइक सपोज मैं हर हफ्ते ये टास्क डेली करता हूँ, डेट लिखता हूँ, प्रॉफिट लिखता हूँ, लॉस लिखता हूँ। देन रोजाना अगले 10 दिन तक मैं प्रॉफिट मेंटेन करूंगा, लॉस मेंटेन करूंगा। इसी तरीके से मेरे इन्वेंट्री क्या आज बिका क्या आज नहीं बिका, इस तरीके से मैं मेंटेन कर रहा हूं। तो इस तरीके से जस्ट आपका रॉ डेटा जब क्रिएट हो जाता है उसके बाद जस्ट आपको क्या करना है, इस इसके बाद जो भी आप टास्क करते हैं, जो भी कैलकुलेशन टास्क करते हैं फिर फॉर्मेटिंग टास्क करते हैं, उसको हम रिकॉर्ड कर लेंगे। कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आप जाएंगे डेवलपर टैब में, ठीक है। अगर आपके पास डेवलपर टैब नहीं आ रहा है यहाँ पे तो आप फाइल में जाएंगे, देन फाइल में जाने के बाद मोर में जाएंगे, देन मोर में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलेगा, ठीक है। कुछ वर्जन में आपको डायरेक्ट ऑप्शन मिल जाता है, मोर की भी जरूरत नहीं पड़ती। देन यहाँ पर मोर में जाने के बाद कस्टमाइज रिबन आपको मिलेगा, ठीक है। देन यहां से आपको डेवलपर टैब पे टिक करना होगा, देन ओके करना होगा, देन आपके पास डेवलपर टैब यहाँ पर आ जाएगा। डेवलपर टैब में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको मिलेगा रिकॉर्ड मैक्रो, ठीक है। रिकॉर्ड मैक्रो पे आपको क्लिक करना है। रिकॉर्ड मैक्रो मैक्रो पे जैसे ही क्लिक करेंगे एक विंडो ओपन होगी जिसमें आपको मैक्रो का नेम देना है। जैसे सपोज मैं यहाँ पे डेटा ऑटोमेशन यहाँ पे दे, नाम देता हूँ, डेटा के बाद अंडरस्कोर देन ऑटोमेशन, ठीक है। जो भी आप नाम लिखे मल्टीपल वर्ड्स का हो तो आप उसमें अंडरस्कोर या फिर हाइफन का यूज लेंगे, ठीक है। देन ओके पे क्लिक करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे मैक्रो ने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है। अब आप इसमें जो भी फॉर्मेटिंग करेंगे या फिर जो भी फॉर्मूला लगाएंगे वो सब रिकॉर्ड होगा, ठीक है। सपोज मैं इसकी थोड़ी सी फॉर्मेटिंग कर देता हूं यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से हमने थोड़ी सी इसकी फॉर्मेटिंग कर दी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर हमने आ, हम यहाँ पे टोटल प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सपोज यहाँ पे आपके पास और भी दिन है, जैसे कई बार क्या होता है कुछ महीनों में 30 दिन होते हैं, कुछ महीनों में 31 दिन होते हैं, तो आप पूरा का पूरा यहाँ पे कॉलम सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे सपोज मैं यहाँ पे आ, लिखता हूँ टोटल प्रॉफिट, ठीक है। टोटल प्रॉफिट में मैं अपने इस सेल में आ गया, ठीक है, जहां पे मेरा प्रॉफिट के नीचे वाला सेल है। देन जस्ट मैं यहाँ पे एक फॉर्मूला लगाऊंगा, is equal to sum bracket में सारे सेल मैंने ले लिए यहाँ तक के, ठीक है, जहाँ तक भी जो ब्लैंक सेल है जिसमें अभी मैंने एंट्री नहीं करी वो भी ले ली, क्योंकि फ्यूचर में अगर सपोज मुझे इस सेल का यूज लेना है तो वो भी काउंट हो जाए। तो यहाँ पर मैंने ब्रैकेट क्लोज कर दिया और एंटर बटन दबा दिया, तो ये मेरा टोटल प्रॉफिट यहाँ पे आ गया, ठीक है। इसके जस्ट नीचे मैं टोटल लॉस यहाँ पे ले लेता हूँ, मुझे लॉस कितना हुआ, तो सेम मैं यहाँ पे लॉस के नीचे वाले कॉलम में is equal to sum bracket जितने भी मेरे सेल्स हैं वो मैंने यहाँ पे इंक्लूड किए, ब्रैकेट क्लोज किया, टोटल लॉस मेरे पास यहाँ पे आ गया, ठीक है। इसके बाद मेरा नेट प्रॉफिट क्या रहा, ठीक है, नेट प्रॉफिट क्या रहा। इसी तरीके से आपका कोई भी रॉ डेटा हो, आपको जस्ट यहाँ पे सेलेक्ट करना है इस तरीके से। नेट प्रॉफिट आपका क्या रहा, टोटल प्रॉफिट में से टोटल लॉस आप माइनस कर देंगे तो नेट प्रॉफिट यहाँ पे आ जाएगा। तो इज इक्वल टू यहाँ पे बी फिफ्टीन बी फिफ्टीन ठीक है, माइनस आपका ये वाला सेल। इस तरीके से आप नेट प्रॉफिट निकाल लेंगे, ठीक है। जो भी आप फॉर्मूला अपनाते हैं अपनी डेली excel Work में वो आप यहाँ पे यूज ले सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। ओके, तो एक बेसिक फॉर्मेटिंग के साथ मैंने यहाँ पे अपनी टेबल डिजाइन कर ली है। इसको मैं थोड़ा सा और फॉर्मेट कर देता हूँ, ठीक है। लाइक मैं यहाँ से आ, ये भी सिलेक्ट कर लेता हूँ, लाइक मैं यहाँ से ये वाला फॉर्मेट यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसमें मेरे सभी में यहाँ पे बॉर्डर्स आ गए हैं, तो थोड़ा लुक मेरे पास यहाँ पे आ गया। तो ये मेरी एक रॉ टेबल से मैंने यहाँ पे फॉर्मेट किया, ठीक है। यानी कि जब रॉ डेटा मैंने एंटर किया, जस्ट डेट प्रॉफिट लॉस और यहाँ पे डेट और प्रॉफिट लॉस मैंने एंटर करा था, ठीक है। उसके बाद मैंने काफी सारा टास्क करा है, फॉर्मेट किया है इस टेबल को, और उसके बाद मैंने यहाँ पर टोटल प्रॉफिट कैलकुलेट किया है, टोटल लॉस कैलकुलेट किया और नेट प्रॉफिट कैलकुलेट किया है। ऐसे ही आपका टास्क कितना भी बड़ा हो सकता है जो आपको रिपीटेटिवली, क्योंकि ये जो मेरा है रॉ डेटा के बाद का जो टास्क है वो हर हफ्ते का है। ऐसे ही आपके भी काफी सारे टास्क ऐसे हो सकते हैं हर हफ्ते या फिर हर महीने के सेम हो, ठीक है। तो अब आप उसके बाद का जो टास्क है वो कैसे ऑटोमेट कर सकते हैं वो देखिएगा। हमने इस सभी टास्क को रिकॉर्ड किया है, डेवलपर टैब में जाएंगे, स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देंगे, मैक्रो रिकॉर्ड हो चुका है, ठीक है। मैक्रो रिकॉर्ड होने के बाद आप यहाँ पर विजुअल बेसिक आएगा, विजुअल बेसिक में जाएंगे। विजुअल बेसिक में जाने के बाद यहाँ पे मॉड्यूल पे क्लिक करेंगे तो मॉड्यूल यहाँ पे एक क्रिएट हो गया आपका मॉड्यूल वन। इस पे क्लिक करके आप फाइल में जाएंगे, then export file करेंगे, एक्सपोर्ट फाइल क्लिक करेंगे, then desktop पे जाएंगे और यहाँ पे इस मॉड्यूल का नाम लिख देंगे, ठीक है। यही वो मॉड्यूल है जो आपका हर बार काम आएगा जब भी एक आप नई excel बनाएंगे सेम रॉ डेटा की और आपको कैलकुलेशन करनी होगी या फॉर्मेटिंग करनी होगी तो वो ऑटोमेटिकली हो जाएगी इस रिकॉर्डिंग की हेल्प से, ठीक है। सब कुछ फॉर्मूले वगैरह फॉर्मेटिंग वगैरह अपने आप अप्लाई हो जाएगी। कैसे अब आप देखेंगे, ठीक है। डेटा डेटा automation, ठीक है, ये मैंने इसका नाम लिख दिया, ठीक है। आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं, मल्टीपल वर्ड्स हो तो अंडरस्कोर का बीच में आप यूज कीजिएगा। सेव कर दी मैंने, इसको क्लोज कर सकते हैं अब आप। सपोज मैंने अपने इस फाइल को भी क्लोज कर दिया और मैं इस रॉ डेटा को एक बार के लिए कॉपी कर लेता हूं और इस मेन excel फाइल को भी मैं क्लोज कर देता हूं, ठीक है। अब सपोज यहां पर आपने एक ऑटोमेशन की फाइल यहां पे क्रिएट कर रखी है, अब आपका वो वीक चला गया, नेक्स्ट वीक आने वाला है, आप फिर से डेटा मैनेज करेंगे। मैं यहां पे excel ओपन कर लेता हूं, ठीक है। अब आप देखिएगा जादू, ठीक है। यहां पे सपोज मैंने डेटा एंटर किया, ठीक है। यहां पर मैं कुछ डेट्स यहाँ पे चेंज कर देता हूं, एकदम फ्रेश डेटा हम इसको बना देते हैं। सपोज इस बार एक तारीख से नहीं, इस बार ग्यारह तारीख से चालू है हमारा डेटा दो हज़ार बाईस, ठीक है, इस तरीके से, ओके। और मैं यहीं से 11 से लेके 20 तारीख तक का यहाँ पे मुझे डेटा मेंटेन करना है। प्रॉफिट लॉस में कुछ चेंजेस कर देते हैं, लाइक 2500 कर देते हैं इसको, इसको हज़ार कर दे, इसको हज़ार कर देते हैं।
ठीक है, तो ये हमारा रॉ डेटा रेडी हो गया है। ठीक है, अब हमें क्या करना होगा, जस्ट ये हमारा रॉ डेटा रेडी हो गया, हमें इसमें ना फॉर्मेटिंग करने की जरूरत है ना हमें फॉर्मूला लगाने की जरूरत है। डायरेक्ट हम उसको अपने मॉड्यूल से, डायरेक्ट अपने ऑटोमेशन से कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, अब आप देखिए। ठीक है, मैं डेवलपर टैब में जाऊंगा, देन यहाँ पे विजुअल बेसिक में जाऊंगा, विजुअल बेसिक में जाने के बाद फाइल में जाऊंगा, देन इंपोर्ट फाइल करूंगा। इंपोर्ट फाइल में जो हमने यहाँ पे डेटा ऑटोमेशन बनाया था अपने लिए रॉ डेटा के लिए, वो यहाँ पे ओपन कर लूंगा। ओपन करने के बाद हम इसको क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पर आपके पास मैक्रोज आएगा, मैक्रोज पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे डेटा ऑटोमेट यहाँ पे आपके सामने सीधा आ रहा है। ठीक है, देन यहाँ पे जस्ट आप इसको रन करेंगे। रन करने पर अब आप देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली सब कुछ अप्लाई होके आ गया है। ठीक है, फॉर्मेटिंग अप्लाई हो गई है, डेट वगैरह सब चीज़ें जो भी हमने टेबल फॉर्मेट वगैरह सब किया था, नेट प्रॉफिट जो भी नया कैलकुलेट होके आया है, टोटल प्रॉफिट जो भी नया कैलकुलेट होके आया है इस टेबल के अकॉर्डिंग सब कुछ अपने आप हो गया। काफ़ी जगह पे ये टास्क काम आ सकता है, लाइक आप मार्कशीट बना रहे हैं, आप स्कूल में हैं, ऑफिस में हैं, पे स्लिप बना रहे हैं, तो इस तरीके का जो टास्क है हर एक इंडिविजुअल एम्प्लॉय, स्टूडेंट सबके लिए अलग-अलग तरीके से काम आ सकता है सिर्फ एक क्लिक में, क्योंकि जस्ट आपको एक फॉर्मेट रेडी करना है रॉ डेटा का, एंड उसके बाद क्लिक करके आप अपने फाइल को इंपोर्ट करके ईजिली आप आउटपुट ले सकते हैं। आई होप कि जो वीडियो है आपकी समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपने काम को इस तरीके से आसान बनाइए। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।